नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel explore exam पे। आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके Exam के लिए बहुत ही यूजफुल रहने वाले हैं। इसके साथ ही कुछ स्टैटिक फैक्ट्स और उस क्वेश्चन के बारे में जो भी सारी जानकारी है वो भी मैं आपको इस वीडियो में दूंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है, पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना किसने हाल ही में शुरू की है? तो नरेंद्र मोदी जी ने अपने ट्विटर पर जानकारी देते हुए इस योजना की शुरुआत की है और इसकी घोषणा की है कि हम इसके तहत मुफ्त बिजली देंगे। देखिए इसमें क्या है आर्टिकल में, पीएम मोदी लॉन्चेस मुफ्त बिजली योजना to provide 300 units electricity per month free में देने के लिए ये योजना लॉन्च की है। तो people who are willing to enroll in the scheme can log in to PM Surya Ghar website launch की गई है। जो कि इस, जो भी इसके लिए कैपेबल हैं वो इस वेबसाइट पे जाके लॉग इन अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसके बारे में देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली, बिजली योजना की शुरुआत की, जिसका उद्देश्य अपने लाभार्थियों को मुफ्त बिजली प्रदान करना है। इस योजना के लिए सरकार ने पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का बजट बनाया है, जिसका लक्ष्य एक करोड़ लोगों को 300 यूनिट तक मुफ्त में बिजली देना रखा गया है। इस, इस योजना के तहत कोई भी सोलर पैनल नहीं लगाए जाएंगे, क्योंकि सरकार लोगों पर सोलर पैनल की लागत का बोझ नहीं डालना चाहती है। पीएम सूर्योदय योजना कुछ दिन पहले 22 जनवरी को जब राम मंदिर का राम मंदिर राम मंदिर का उद्घाटन किया गया था, उसके नेक्स्ट डे लॉन्च की गई थी। पूर्व में पीएम सूर्योदय योजना की शुरुआत की गई थी, वो इस योजना से अलग है। उसमें सोलर पैनल्स लगाए जाएंगे एक हजार करोड़, एक करोड़ घरों पर, और तीन, जिससे कि वो महीने की 300 यूनिट बिजली का बचत कर सकते हैं। ये योजना उससे अलग है। इस योजना में मुफ्त बिजली योजना योजना दोनों एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। ये योजना एक, एक ही उद्देश्य से जुड़ी हुई है। पीएम सूर्योदय योजना में घरों की छतों पर सोलर पैनल लगाने की बात कही गई है, वहीं पीएम सूर्य घर योजना में मुफ्त बिजली देने की बात कही गई कही गई है। तो ये दोनों ही योजनाएं अलग-अलग हैं, डिफरेंट हैं। ये दोनों के बारे में आपको अलग-अलग पढ़ना होगा। ऐसा नहीं है कि पहले वाली योजना का नाम बदलकर अब ये कर दिया गया, नहीं, ये दोनों ही योजनाएं चालू हैं और ये दोनों ही योजनाएं अलग-अलग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्र ने किस दिन सरोजिनी नायडू की 145वीं जयंती मनाई है? तो देश में 13 फरवरी को सरोजिनी नायडू की 145वीं बर्थ एनिवर्सरी जयंती मनाई गई है। इनका जन्म हुआ था 13 फरवरी 1879 को और इनकी डेथ हुई थी 2 मार्च 1949 को लखनऊ में गवर्नमेंट हाउस में कार्डियक अरेस्ट आया था इनको। तो सरोजिनी नायडू की जो बर्थ हुआ था वो 13 फेब को हुआ था। राष्ट्र ने 13 फरवरी को सरोजिनी नायडू की 145वीं जयंती हमने मनाई है। वह एक प्रसिद्ध कवयित्री और राजनीतिक कार्यकर्ता थी, जिन्होंने अपनी असाधारण कविता के कारण, यानी कि अपनी कविताओं के कारण उनको एक नाम दिया गया था, जिस जो कहा जाता है नाइटेंगल ऑफ इंडिया। तो ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि नाइटेंगल ऑफ इंडिया से नाम से कौन प्रसिद्ध है, तो वो है सरोजिनी नायडू। इनका जन्म हैदराबाद में हुआ था, ब्रिटिश भारत के समय हुआ था 1879 में, बंगाली हिंदू परिवार में हुआ था। उन्होंने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जो देश की आजादी के लिए लड़ा गया था। 1930 के नमक मार्च के दौरान, सॉल्ट मार्च के दौरान सरोजिनी नायडू को सविनय अवज्ञा आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लेने के लिए गांधी, जवाहरलाल नेहरू और मदन मोहन मालवीय जैसे अन्य कांग्रेस नेताओं के साथ इन्हें भी गिरफ्तार किया गया था। आगे देखिए, 1925 में उन्हें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया और 1947 में वह संयुक्त प्रांत की राज्यपाल बनी थी। ये देश की पहली महिला राज्यपाल थी और ये यूपी की राज्यपाल बनाई गई थी उस आजादी के तुरंत बाद ही। वह भारत के डोमिनियन में गवर्नर का पद संभालने वाली पहली महिला थी। हम उनकी जयंती को राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में भी मनाते हैं। तो 13 फरवरी को सरोजिनी नायडू की बर्थ एनिवर्सरी मनाई जाती है, 13 फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। तो ये सारे ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स इस क्वेश्चन में आपको देखने को मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस देश में बने खाड़ी देश में किस देश के किस खाड़ी खाड़ी देशों में से किस देश में सबसे पहले हिंदू मंदिर का 14 फरवरी को पीएम मोदी ने उद्घाटन किया है? तो पीएम मोदी ने यूएई की कैपिटल अबू धाबी में एक सबसे बड़ा हिंदू मंदिर बनाया गया है, जो कि खाड़ी देशों का पहला हिंदू मंदिर है ऐसा, जो कि जिसका उद्घाटन पीएम मोदी ने किया है। अपन पीएम मोदी के आर्टिकल से, पीएम मोदी के ट्विटर हैंडल से, एक्स हैंडल जो है वहां से इस आर्टिकल को पढ़ सकते हैं कि उन्होंने द बैप्स बीएपीएस हिंदू मंदिर अबू धाबी में UAE opens its doors for devotees, यानी दर्शनार्थियों के लिए इसके दरवाजे खुल गए हैं, वहां पे रहने वाले लोग इस मंदिर के दर्शन करने के लिए अब जा सकते हैं। मोदी जी ने कहा कि हम I feel very blessed to be a part of this very sacred moment, here are some glimpses. तो उन्होंने अपने ट्विटर हैंडल पे बहुत सारी फोटो शेयर की हैं, आप जाके देख सकते हैं। तो आप इस फोटो में देख सकते हैं कि ये इस तरह का एक भव्य मंदिर बनाया गया है जो कि 27 एकड़ में फैला हुआ है। तो इस मंदिर से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट जानकारियां हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए। इससे पहले हमारे देश में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को हो चुकी है, उसके बारे में भी।
22 जनवरी को हो चुकी है, उसके बारे में भी आपने बहुत सारी चीजें पढ़ी होंगी। इस मंदिर के बारे में चलिए जानते हैं आज के सेशन में कंप्लीट। देखिए, मोदी जी ने इस तरह से इस मंदिर की जो है आरती के साथ शुरुआत की गई। यहाँ पे भी बीएपीएस संस्था जो है उसके यहाँ पे पंडित जो है वो वहां पे मौजूद थे। ये बीएपीएस संस्था द्वारा मनाया गया है और इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। देखिए, स्वामीनारायण जी की इस तरह की मूर्ति, इस तरह की प्रतिमाएं यहाँ पे, मूर्तियां यहाँ पे रखी गई हैं इस मंदिर में। ये देखिए कितना भव्य मंदिर है। इस मंदिर पर क्या-क्या की विशेषताएं हैं इस मंदिर की, चलिए जानते हैं हम इस वीडियो में। चलिए, यूएई की राजधानी है अबू धाबी, जहां पर हिंदू मंदिर का पीएम मोदी ने उद्घाटन किया। इसे बीएपीएस ने बनाया है। ये वही संस्था है जिसने दिल्ली के अक्षरधाम मंदिर को भी बनाया है। तो बीएपीएस यानी बोचासनवासी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामीनारायण संस्था है ये, जिसने इन मंदिरों को बनाया है। इसके हर पत्थर की नक्काशी राजस्थान में हुई है। जमीन अबू धाबी के प्रिंस ने दान की और बनाने में हर धर्म के लोग शामिल रहे हैं। ये मंदिर 700 करोड़ रुपए की लागत से बना है। यूएई में इस मंदिर के बनने का कारण है कि यहाँ 35 लाख से भी ज्यादा भारतीय रहते हैं। इसमें से 20% प्रवासी अबू धाबी में ही रहते हैं, जो कि यूएई की कैपिटल है। देखिए, इस मंदिर के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। 27 एकड़ में फैला अबू धाबी का पहला मंदिर है। इस तरह से ये मंदिर दिखता है, जिसके आसपास की जगह बिल्कुल खाली है, मतलब कि ये बिल्कुल शांत एरिया में बनाया गया है। लंबाई इसकी दो सौ बासठ फीट है, चौड़ाई 180 फीट है। मंदिर में यही चीजें लगाई गई हैं। पचास हजार घन फीट इटालियन मार्बल, 18 लाख घन फीट इंडियन सैंडस्टोन, 18 लाख पत्थर की ईंटें, तीस हजार यहाँ पर ये लगाई गई हैं। अबू धाबी मंदिर के प्रमुख सलाहकार नास्तिक हैं। निर्माण करता है इस मंदिर के हिंदू संस्था है। जमीन दान किसने की? मुस्लिम सरकार ने की है। इस मंदिर के लीड आर्किटेक्ट ईसाई थे, ईसाई हैं। इस मंदिर के डायरेक्टर जैन हैं, प्रोजेक्ट मैनेजर सिख हैं और इस मंदिर के स्ट्रक्चर इंजीनियर जो हैं वो बौद्ध हैं और इस कंस्ट्रक्शन के कॉन्ट्रैक्टर जो थे वो हैं पारसी। तो इसमें लगभग हर धर्मों के लोग इस मंदिर को बनाने में जुटे हुए थे। इसके बाद देखिए, मंदिर की दीवारों पर अब अरब देशों के चिन्ह हैं। यूएई देखिए, आपको पता हो कि यूएई सात अमीरातों के संघ से बनता है। यूएई पूरा देश, इसमें इस सात अमीरात है Abu Dhabi, Ajman, Dubai, Fujairah, Ras Al Khaimah, Sharjah और उम अल क्वैन जो है, ये सात सात अमीरात है जिनको जिनको मिलाकर यूएई की यूएई का निर्माण होता है। इस कारण इस मंदिर में सात शिखर में सात भारतीय देवी देवता विराजमान होंगे। इस मंदिर में मुख्य रूप से तो ये स्वामी नारायण जी के बे, पर बेस मंदिर है, पर इसमें सात भारतीय देवी देवताओं को विराजमान किया गया है। मंदिर में सात गर्भगृह होंगे जिनमें इन देवी देवताओं को विराजित किया जाएगा। हर देवी देवता के मंदिर के बाहर उनसे संबंधित लीलाएं पत्थरों पर मूर्तियों से उकेरी गई हैं, जैसे राम मंदिर में रामायण, कृष्ण मंदिर में भागवतम।
केरी गई है। भारतीय परंपरा के जानवर गाय, हाथी, मोर के साथ अरब देश के ऊँट, रेगिस्तानी बकरी, बाज, फूलों को भी इस मंदिर की दीवारों पर उकेरा गया है। आगे देखिए, सात गर्भगृह की मूर्तियां अलग अलग जगह से आई हैं। किस गर्भगृह में कौन सी मूर्ति है, चलिए जानते हैं। तो पहला गर्भगृह जो है उसमें भगवान शिव, पार्वती, कार्तिकेय और गणेश जी की मूर्तियां हैं। दूसरे गर्भगृह में भगवान जगन्नाथ, बलदेव और सुभद्रा की मूर्तियां हैं। तीसरे में भगवान राधा कृष्ण की हैं। फिर जो मेन स्तंभ जो है उसमें जो मेन गर्भगृह जो है उसमें स्वामी नारायण स्वामी, स्वामी नारायण स्वामी और गुरु गुणातीत गुणातीतानंद स्वामी की मूर्तियां रखी गई हैं। फिर है तिरुपति बालाजी और माँ पद्मा की, फिर भगवान अयप्पा की और फिर है राम, सीता, लक्ष्मण और हनुमान की मूर्तियां भी यहाँ पे। ये कुल सात गर्भगृह है जिनमें हर भगवान की मूर्ति रखी गई है। क्योंकि यूएई में ये पहला इतना बड़ा मंदिर है तो यहाँ पे अलग अलग मान्यता के लोग यहाँ पे आएंगे, जिनकी जो किसी का जो किसी और भगवान को मानता होगा, जो किसी और को भगवान को मानता होगा, तो हर भगवान को, हर भगवान की मूर्तियों को इस मंदिर में रखा गया है। देखिए, तो भगवान जगन्नाथ, बलदेव और सुभद्रा की प्रतिमाएं नीम की लकड़ी की हैं जो उड़ीसा के पुरी में वहां के पुजारियों की देखरेख में बनाई गई हैं। तिरुपति बालाजी और मां पद्मा की मूर्ति आंध्र प्रदेश में, भगवान अयप्पा की मूर्ति केरल में बनवाई है और बाकी मूर्तियां जयपुर में तैयार की गई हैं। इन मूर्तियों के लिए विशेष पोशाकें भी बनवाई गई हैं जिनमें कई रत्न और मोती और हीरे जड़े हुए हैं। दुनिया भर में बीएपीएस के 1200 मंदिर हैं। ये जो बीएपीएस है इसका मन मतलब है बुचासनवासी श्री अक्षर पुरुषोत्तम स्वामीनारायण संस्था। इसके दुनिया भर में 1200 से ज्यादा मंदिर हैं। यह एक यह एक हिंदू सामाजिक आध्यात्मिक संस्था है। इसका हेडक्वार्टर अहमदाबाद में है। इसके दुनिया भर में 1200 से ज्यादा मंदिर हैं। अहमदाबाद और दिल्ली में अक्षरधाम मंदिर इसी संस्था ने बनाया है। नई दिल्ली, गुजरात में अक्षरधाम मंदिर के अलावा उत्तरी America, Atlanta, Auckland, Chicago, Houston, London, Los Angeles, Nairobi और अन्य देशों में भी इसी संस्था ने मंदिर बनवाया है। तो खाड़ी देशों का सबसे पहला बड़ा हिंदू मंदिर जो है वो यूएई में बन चुका है। अब इसके बाद बनेगा बहरीन में। इसके बाद जो है खाड़ी देशों में दूसरा हिंदू मंदिर बनेगा बहरीन में। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको सारी जानकारी समझ में आ गई होगी। इस सेशन को जरूर अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य काजी नेमू को आधिकारिक राज्य फल के रूप में नामित किया है? तो किस राज्य का आधिकारिक राज्य फल बन गया है काजी नेमू? तो ये है आसाम। आसाम ने काजी नेमू लेमन है एक तरह से, देखिए लेमन के शेप में ही है, ये है काजी नेमू। इसको स्टेट फ्रूट के तौर पर डिक्लेयर किया गया है ताकि लोकल एग्रीकल्चर को बूस्ट किया जा सके। तो यहाँ के आसाम के चीफ मिनिस्टर हैं हिमंता बिस्वा शर्मा। इन्होंने सोशल मीडिया पर अनाउंस किया है कि designation of Kaji Nemu lemon as the state fruit for local agriculture को इम्प्रूव करने के लिए।
इन्होंने आधिकारिक तौर पर काजी नींबू क्षेत्र के लिए अद्वितीय नींबू की एक किस्म को राज्य फल घोषित किया है। यह घोषणा राज्य के कृषि मंत्री अतुल बोरा ने 12 फरवरी को एक कैबिनेट बैठक के बाद की, जिसमें राज्य और इसके लोगों के लिए फल के सांस्कृतिक, पारंपरिक और पोषण संबंधी महत्व को दर्शाया गया, बताया गया है। काजी नींबू को 2019 में भौगोलिक संकेतक यानी कि जीआई टैग प्रदान किया जा चुका है, जो इसकी अद्वितीय गुणवत्ता और भौगोलिक उत्पत्ति का प्रमाण है। फरवरी 2016 में असम सरकार ने एक सींग वाले गेंडे को राज्य पशु है, सफेद पंख वाले लकड़ी के बतख को राज्य पक्षी का डिक्लेयर किया जा चुका है 2016 में, और होलोंग को राज्य वृक्ष और फॉक्सटेल आर्किड ऑर्किड को राज्य फूल घोषित किया जा चुका है। काजी नींबू जो है वो अपनी juicy aromatic nature and immense nutritional value के लिए एक स्पेशल प्लेस रिकॉग्नाइज करता है असम के एग्रीकल्चरल लैंडस्केप में। तो ये सारी चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आसाम के कौन-कौन सी चीजें उसके लिए घोषित की जा चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस कंपनी का मार्केट कैप 20 लाख करोड़ रुपए के पार पहुंच गया है? तो भारत में रिलायंस इंडस्ट्रीज कंपनी जो है उसका मार्केट कैप 20 लाख करोड़ रुपए तक पहुंच चुका है। चलिए इसके बारे में जानते हैं। The Indian express का आर्टिकल कहता है कि Reliance becomes first Indian company to hit rupees twenty lakh crore market cap. तो देश का पहली कंपनी बन गई है जिसका मार्केट कैप 20 लाख करोड़ तक पहुंच गया है, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का। ये न्यूज है 14 फरवरी 2024 की, जिस दिन इसने ये उपलब्धि हासिल की है। 13 फरवरी को देश की सबसे बड़ी कंपनी रिलायंस इंडस्ट्री का मार्केट कैप 20 लाख करोड़ रुपए के पार निकल गया है। देखिए हमारे देश में टॉप 5 मोस्ट वैल्यूएबल कंपनियां कौन-कौन सी हैं। तो 20 लाख के करोड़ के पार पहुंच चुका है रिलायंस इंडस्ट्रीज। इसके बाद है टीसीएस जो कि चौदह पॉइंट पिचानवे लाख करोड़ का है। इसके बाद है एचडीएफसी बैंक जिसका है दस लाख छप्पन हजार करोड़ रुपए का मार्केट कैप। आईसीआईसीआई बैंक का है छह लाख अट्ठानवे हजार करोड़ का मार्केट कैप। इसके बाद आती है नारायण मूर्ति जी का इंफोसिस जिसका मार्केट कैप है 6.97 लाख करोड़ रुपए का। ये मुकाम हासिल करने वाली रिलायंस भारत की पहली कंपनी है। ये इसके लिए सबसे बड़ी उपलब्धि बन गई है। 29 जनवरी को यह 19 लाख करोड़ रुपए के आंकड़े पर पहुंचा था ये इसका मार्केट कैप। इससे पहले कंपनी ने सितंबर 2021 में 15 लाख करोड़ का लेवल पार किया था। 2019 में मार्केट कैप 10 लाख करोड़ के पार निकला था। मार्केट कैपिटलाइजेशन के लिहाज से रिलायंस इंडस्ट्री देश की सबसे बड़ी कंपनी है और रिलायंस इंडस्ट्रीज के जो चेयरमैन है मुकेश अंबानी, ये भारत के सबसे अमीर आदमी हैं। उनकी टोटल नेटवर्थ 9.38 लाख करोड़ रुपए हो चुकी है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।